मसूरी मौल रोड सुधारी करण के कार्य हो रहे हैं जिसको विलम्ब को लेकर आज पूरो मुख्यमंत्री हरी शरावतनी पूरो निरधारित कारगिरम के तहन गांधी चौक पर धरना दिया और भाजका सरकार को कटगरी में खड़ा कर कई सवाल दागे गांधी चौक पर गांधी जी की प्रतिमा के नीचे आईयो जित धरना प्रदर्शन में शहर कॉंग्रेस के साथ ही होटल असोसियेशन मजदूर संग शिफन कोर संगर समीती के साथ ही स्थानिय लोग भी मौजूद रहे मसूरी से जेत कुमार सिंग के रपॉर्ट यह तो भारत बर्शिज मोदी जी होने जा रही है यह तो भारत की जनता एक तरफ है और मोदी जी का इंडिया एक तरफ है जो अडानी अम्मानी वाला उनका इंडिया है वो एक तरफ खड़ा होगा उनके बीच में होना है भाजपावाले कहीं जाएं कुछ जाएं अब उन मेरा करता भी है इतने साल कॉंग्रेस ने मुझको यहां तर पहुंचाया है तो मेरा करता भी है मैं लोगों के बाद जा करके अपनी तागज बाट रहा हूं प्रात्ना कर रहा हूं कि कॉंगरेस से जुड़िये मेरी तो खुच समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सी ऐसी रॉकेट टेकनलोजी की जर्वत है कौन से ऐसे जटिल इंजिनेरिंग की जर्वत है कि मसूरी के साधान से काम मरमत के काम नहीं हो पा रहे हैं और आप सड़कूं में गड्दे हैं उनका भरान नहीं कर पा रहें सड़क को दुरस्टMiss कर पा रहें माल रोग जो मसूरी की साधान है और मसूरी जो राजि का अभिमान है और देश का संमान न है मसूरी के तुमने इह दूसरा कर दिये ये तो मोधी सरकार और धामी सरकार दोनु का को आइना है जो कुछ मसूरी में हो रहा है इसी लिए हमने इनको 15 दिन का समय दिया और आज धरने पर बैठे हैं सब कॉंग्रेस के लोग बैठे हैं और दूसरे मसूरी की लोग तांतिक सक्तियां भी बैठी है करमचारी एसोसीजन के लोग दूसरे लोग हैं सब बैठे हैं जो लुगतांति दाकते हैं और हम इंसब के साफ परामर्ज करके यदि यहीं नहीं कुछता अगले पंदर दिनों में स्तीतियां नहीं सुधरती हैं फिर मैं अध्यक जी से प्रात्ता करूंगा आपने कॉंग् गए हम यहां से मार्श आइजित करेंगे और इस दर्द को जो है जो मसूरी का दर्द है लोगों का दर्द है उसको पहुंचाएंगे लोगों का बड़ा नुक्षान हो गया हम समा चाहते हैं कि कुछ लोगों की गलतियों के कारण कुछ लोगों की लापरवाईयों के कारण अ प्रोजेक्ट उन्होंने पूरा किया पानी वाला चलिए लेकिन उसके साथ जो हमने कहा था कि वाटर हार्वेस्टिंग का भी करेंगे जो हमने कहा था कि यहां फर वन टाइम सेटिल्मेंट के अंदर चीजों को सुधा रहेंगे जो यहां आवाशी वो बनने थे परिश्ण ब अभी इसका कुछ चौड़ी करन का काम था कुछ मार को और सुधाने का काम था जिसका आधा काम हम करके गए थे तब वर्किंग तब तूरिस सीजन आ गया था इसलिए हमने उस काम को फिर वहीं वह रोग दिया था उसके बाद यह च्छे साल बीद गये हैं इस सड़क के नहीं कर पा रहे हैं काफी एक महीने से शंगर्ष कर रहे हैं मसुरी की लड़ाई कभी पहले हमने सबवतन क्यापन देकर फिर हमने स्वयम धरना दिया और आज हरी सावजी को मजबूर होकर आज मसूरी के हित में धरना देना पड़ रहा है तो कहीं नहीं हैं जो यहीं पूछ रहे हैं आपने मस्री को दिया क्या है कि क्या कर रहे हैं मसूरी के लिए लेकिन उनके पास कोई जवाब नहीं है वह भारत तो लगे लेकिन जो उनकी विदान सबाया उसमें कोई द्यान नहीं है कोई रूची नहीं है आज हमारे पूर मुख्यमंति अरिश्णावजी यहां है समस्या उनको लेकर यहां पर बैठे उन्हें उन्हें भी अपने वक्तवे में काया है कि जो मेरे प्रोजेक्ट थे मसूरी के लिए वह जैसा मैंने छोड़ा था आज जब्सके तस है उन्हें आगे कहीं नहीं बढ़ाया गया और जो योजनाय मेरे दुआरा यहां में लाई गई थी कई कई ना कई में से एक योजना तो लग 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 पूरी हुई लेकिन आज भी उसका उप्योग है वह जंता को नहीं मिल पा रहा है तो हम आज बाद सरकार को पुना चताम नहीं देना चाहरा हूं आपके माध्यम से कि अभी तो हमने धरने और यापन का ही दौर चलाया है अगर आपने हमें इसी तरह से मजबूर किया तो आम जंता के साथ सबकों पर उतर कर भू करताल और मसूरी बंजा से भी काम हमें मसूरी के विकास के लिए करने पड़ेगी है अभी मुख्य मस्री हरिशावजी के आदेश को सर्वो परिमानते वे उन्होंने काया कि यदि फिर भी अभी पंदरा दिन में हालात नहीं सुदरते हैं तो मसूरी कॉंग्रेस जो सहर काउं के इस कमेटी है वो मसूरी से देरा दून तक इसको लेगार एक पैदल मार्च करे कि अपनी एक यात्रा निकालेगी